मेरे प्यारे बच्चों, कैसे हैं आप सब? I hope आप लोग बहुत अच्छे होंगे, खूब एंजॉय कर रहे होंगे। ये मौसम चल रहा है सर्दियों का, विंटर सीजन, तो आप अपना ख्याल रखिएगा। आज हम लोग क्लास सेकंड English में Chapter 4 पढ़ेंगे, the smart monkey. Wow, smart monkey भी है। मुझे तो लगा था मेरे प्यारे प्यारे बच्चे ही सिर्फ स्मार्ट हैं। चलो भाई, smart monkey हैं तो स्मार्ट पढ़ते हैं Englishmridang Book। One day पहले रीडिंग करेंगे, उससे पहले मैं क्या, हर बार हम लोग क्या करते हैं, सारे न्यू वर्ड्स जितने भी हैं उस वो पढ़ लेते हैं, जिससे हमें स्टोरी को समझने में थोड़ा सा, बहुत थोड़ा सा क्या, पूरी पूरी आसानी हो जाती है। चलो तो पहले हम लोग पढ़ते हैं न्यू वर्ड्स। ये हैं मेरे new words the smart monkey chapter के, जितने भी सारे मुझे लगे वो मैंने सब निकाल लिए, सबको ध्यान से हम पढ़ते हैं। पहला है मार्केट। मार्केट मीन्स होता है बाजार। जब हम हमेशा बाजार लिखते हैं ऐसे, तो उसके जा के नीचे छोटी सी डॉट बिंदी सी आती है, उसे सही शुद्ध उच्चारण, शुद्ध लिखना बोलते हैं। ओके, अब है बॉट। बॉट मीन्स खरीदा। किसी भी चीज को अगर हम दुकान से या मार्केट से खरीदते हैं, मार्केट किस लिए जाते हैं? कुछ ना कुछ खरीदने के लिए, तो खरीदने को बोलते हैं what. What means खरीदा। ग्राउंड नट्स, ग्राउंड नट्स होता है मूंगफली। ग्राउंड मीन्स होता है जमीन के अंदर, तो जमीन के अंदर मूंगफली लगती है, इसलिए बोलते हैं ग्राउंड नट्स। आगे है फील टायर्ड। ये ना फील जो हम करते हैं ना, फील, फीलिंग, उसी का पास्ट फॉर्म है फील टायर्ड, थकावट महसूस करना। जब हम लोग टायर्ड बहुत हो जाते हैं ना, जैसे घर में पापा अक्सर ऑफिस से आते होंगे आपके, तो बोलते होंगे I am tired, तो उससे ही होता है थकावट महसूस करना, थोड़ा थक जाना। इसलिए आप लोग भी स्कूल से आते हो तो सब करते होगे थोड़ी बहुत थकावट महसूस। ब्रांच, ब्रांच में शाखा, किसकी शाखा? पेड़ की शाखा। जब हम ट्री की, जैसे पेड़ होता है ना, फिर ये जो बीच की ऐसे जो टहन ये निकलती है ना, ये लकड़ी, इन्हें हम बोलते हैं शाखा और English में बोलते हैं ब्रांच। पील्ड, पील्ड होता है छिला हुआ। क्या छिला हुआ? जैसे मान लीजिए ऑरेंज है, ऑरेंज के ऊपर से ये जो हम छिक्कल उतारते हैं तो हम बोलते हैं पील्ड ऑरेंज। अगर छिला हुआ होगा तो पील्ड ऑरेंज, या फिर बनाना के ऊपर से जब छिक्कल निकालते हैं तो उसको बोलते हैं छिला हुआ। छिक्कल निकला हुआ होगा तो बोलते हैं peeled banana. Threw, threw means होता है किसी भी चीज को फेंकना, चाहे बॉल फेंकना हो, थ्रो बोलते हैं ना, बॉल का थ्रो, क्रिकेट देखते होगे तो। क्लिम डाउन, क्लिम डाउन होता है नीचे उतरना। बनाना पील, केले का छिलका। असीम्ड, अशीम्ड मीन्स होता है शर्मिंदा। अगर आपने कभी ऐसा कोई काम किया जिससे आप शर्मिंदा हुए हो कि गलत काम है हमारा ये, तो हम बोलते हैं ashamed. Picked up, picked up means होता है उठना। ऑन, ऑन होता है पर। अब ये ऑन पर कैसे होता है, जैसे टेबल है, टेबल के ऊपर बुक रखी तो हम बोलते हैं ऑन द टेबल, मतलब टेबल पर बुक रखी है, ऑन द टेबल टेबल पर बुक रखी। विथ, विथ होता है हमेशा साथ में, दो लोगों के बीच हमेशा विथ आता है। कोई भी काम ऐसे साथ में करते हैं ना तो उसमें लगाते हैं। शॉपिंग, शॉपिंग होता है खरीदारी। एम्प्टी, एम्प्टी मीन्स खाली। कोई भी चीज अगर बॉक्स हो तो बोलते हैं एम्प्टी, एम्प्टी मीन्स खाली, इसमें कुछ भी नहीं है। चलिए अब हम चलते हैं अपने चैप्टर पे, the smart monkey. The smart monkey. One day Anju and Farida went to the market. एक दिन क्या हुआ, अंजू और फरीदा कहाँ गए? Went to the market. Anju bought a bag and Farida bought a water bottle. Anju ने क्या खरीदा? बैग, और फरीदा ने क्या खरीदा? Water bottle. Later they went to a shop and bought a packet of groundnuts and a bottle of juice. थोड़ी देर बाद क्या क्या खरीदा उन्होंने? एक मतलब थोड़ी देर बाद एक शॉप पे और गए दूसरी पे, फिर क्या खरीदा? एक पैकेट ऑफ ग्राउंडनट्स का, बोतल ऑफ जूस की। हम भी मार्केट जाते हैं कुछ खरीदारी शॉपिंग के बाद हमें भी भूख सी लगती है ना, तो कुछ खाने पीने का आइटम खरीदते हैं, तो उसी तरह से अभी ये भी खरीद रही हैं। फिर क्या हुआ आगे? They feel tired, they sat on a branch under a tree to rest, to rest. इन्हें कैसा लगा? दे फील टायर्ड, काफी थके थके से लगे वो, ठीक है। तो उन्होंने क्या किया? They sat on the branch under a tree, एक बैठ गए बेंच पर, किसके नीचे? अंडर अ ट्री, ट्री के नीचे रेस्ट करने के लिए। There was a monkey on the branch of a tree above them. तो देयर वाज अ मंकी, ऊपर कौन था? मंकी था। Branch of the tree above them, branch of the tree, देखिए आप लोग देख सकते हैं इस ऊपर मंकी बैठा है, नीचे बैठ के, इनको पता ही नहीं था कि ऊपर मंकी बैठा है। फिर क्या हुआ? Farida and Anju did not see the monkey. Farida और अंजू ने मंकी को देखा ही नहीं। They took out their food from the bag and began to eat. उन्होंने अपने बैग से जो फूड लिया था खाने के लिए वो निकाला और वो खाने लगे। ईट मीन्स खाना। The monkey had a banana. Monkey क्या, मंकी के पास क्या था? Banana. He peeled the banana and ate it. उसने क्या किया? बनाने को छीला, पील्ड मीन्स छीलना, and banana ate it. Eat का ही पास्ट फॉर्म होता है एट, तो खाने लगा। Farida and Anju took out the groundnuts and started eating. Farida और अंजू ने ग्राउंडनट्स उठाए और स्टार्टिंग ईटिंग, खाने लगे। They threw the packet down, और जो पैकेट खत्म हो गया ना, जैसे आप चिप्स वगैरह खाते हैं ना, तो जब पैकेट हमारा खत्म हो जाता है तो क्या करते हो, वहीं फेंक देते हो ना, तो उसी तरह से फरीदा और अंजू ने भी फेंक दिए। देखिए काफी सारे पैकेट्स पड़े हैं। They threw down the packet, then they drunk the juice and threw down the water juices. फिर उसके बाद उन्होंने जूस पिया और जूस की बोतल भी देखिए साइड में फेंक दी। Just then the monkey climb down the tree with the banana peel. उसके थोड़ी ही बिल्कुल जस्ट तुरंत ही जो मंकी था वो क्लिम डाउन, नीचे उतरा ट्री से और बनाना पील को लेके। Okay, there was a dustbin nearby. Nearby means होता है पास में, थोड़ी ही पास में डस्टबिन रखा था। The monkey threw the banana peel into the dustbin. Monkey ने जो बनाना पील था ना वो डस्टबिन में फेंका। आप लोग ये देख सकते हैं, ये फेंक रहे हैं और ये देखिए कितने आश्चर्य से देख रहे हैं। फिर आगे क्या हुआ, Farida and Anju saw this and felt ashamed. उन्होंने जब फरीदा और अंजू ने ये देखा तो उन्हें कैसा फील हुआ, अशीम्ड, शर्मिंदा महसूस हुआ ना। They picked up the packet, उन्होंने जो पैकेट खाली नीचे पड़े थे ना वो उठाए। पिक्ड अप मीन्स उठाना, एंड द एम्प्टी बोतल, और कुछ एम्प्टी बोतल भी उठाई, and threw them into the dustbin, और वो डस्टबिन में डाली। तो देखिए अब ये जगह पूरी साफ साफ अच्छी लग रही ना। हमें हमेशा अपने आसपास जितना भी कचरा है डस्टबिन में ही डालना चाहिए, चाहे हम घर में हो, चाहे वो हमारा होम हो, स्कूल हो, या फिर हम कहीं रास्ते में ट्रैवल कर रहे हो, या फिर हम पार्क में खेलने के लिए गए हो, या हमारे घर के आसपास कोई एरिया हो, हमें कचरा नहीं डालना चाहिए कहीं पर भी। हमेशा कचरा डस्टबिन में ही डालना चाहिए। ओके, चलिए अब है हमारे साइड वर्ड। साइड वर्ड्स हैं then, down, on, and, with, in, them, under, nearby. सबकी मीनिंग्स मैंने ज़्यादातर बताई हैं। चलिए new word shopping, groundnuts, branch, peel, dustbin, threw, empty, ये भी सब मैंने आपके न्यू वर्ड्स में बता दिए हैं। Just a minute, okay. Next है हमारा पहला question, first, have you seen people throwing packets और bottles on the park, in the park और ऑन द रोड? क्या आपने कभी भी प्यूपिल, प्यूपिल मीन्स होते हैं लोग, लोगों को थ्रोइंग पैकेट्स, पैकेट्स को खाली जो पैकेट्स होते हैं उनको फेंकते हुए, बोटल्स को फेंकते हुए, या फिर पार्क में, रोड में कहीं देखा है? ऑफ कोर्स देखा होगा, काफ़ी लोग फेंकते हैं। तो हमारा आंसर होगा यस से स्टार्ट। चलिए मैं बताती हूँ आपको कैसे लिखना है। आंसर आप लिखेंगे यस, इसके बाद यहाँ कॉमा लगाएंगे। We have seen people throwing packets और bottles in the park और on the road. It is very bad habit. ये कैसी हैबिट है? Bad habit. We should not throw any left over on the ground. हमें कभी भी जमीन के पे इस तरह से नहीं फेंकना चाहिए। We should use dustbin and make the surrounding clean. हमेशा पास का एरिया क्लीन रखना चाहिए और हमें डस्टबिन को यूज करना चाहिए। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे अब हम चलते हैं।
सेकंड क्वेश्चन है हमारा, after having biscuits what do you do with the wrapper. आप जब बिस्किट्स खा लेते हैं तो उसका जो रैपर बचता है, वो रैपर जिसमें डब्लू साइलेंट होता है, ओके, रैपर होता है ओनली, तो जो रैपर बचता है वो आप क्या करते हैं, तो फेंक देते हैं। तो हम इसमें आंसर लिखेंगे after having biscuit, after having biscuits we throw its wrapper on the dustbin. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा थर्ड वाला। थर्ड क्वेश्चन है, third question, imagine you are sitting under a tree, what do you see on the tree. आप इमेजिन कीजिए, इमेजिन या फिर आप कहीं बैठे भी हो ट्री के नीचे, sitting under, what do you see on the tree. तो आप ट्री के आसपास या ट्री पर क्या देखेंगे? तो हम ट्री के आसपास ज़्यादातर क्या देखते हैं, we see have many birds and some small animals on the tree. छोटे छोटे एनिमल्स हैं वो भी हमें ट्री के आसपास देखने को मिलते हैं और बर्ड्स भी देखने को मिलते हैं। तो हम यहाँ पे लिखेंगे answer, we see many many birds and some small animals on the tree. चलिए फोर्थ क्वेश्चन है, is there a dustbin in your school, do you know where it is. क्या आपके स्कूल में डस्टबिन है? तो यस, हमारे स्कूल में डस्टबिन है। Do you know where it is, कहाँ पर है? तो कहाँ पर है, क्लासरूम के आउटसाइड रखी जाती है। तो हमारा रहेगा answer yes comma we have dustbin in our school It is in our class. Class में भी डस्टबिन रहती है कहीं कहीं, और कहीं कहीं क्लासरूम के बाहर भी रहती है, तो हम लिखेंगे क्लास एंड आउटसाइड आल्सो। और वो और कहीं हमारे जैसे स्कूल्स में वो जगह रहती हैं, क्लास में भी रहती हैं और क्लास के बाहर भी रहती हैं। चलिए नेक्स्ट है हमारा लेट्स ड्रॉ। अब इसमें कुछ आपको ड्रॉ करना है, क्या करना है, draw any three things that you have use to clean our house. हमें तीन ऐसी चीज़ों को यहाँ पे ड्रॉ करना है जो हमारे हाउस को क्लीन करने में हेल्प करती हैं। चलिए मैं बताती हूँ आपको क्या ड्रॉ करेंगे आप। ये आपको ड्रॉ करना है पहले ब्रोमिस्टिक, ब्रोमिस्टिक झाड़ू, डस्टर और ये डस्टबिन, ये तीन आपको ड्रॉ करना है। आप लोग इसे देखिए और फिर ड्रॉ कीजिए। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, ये हमारा क्वेश्चन है close your eyes, listen to your teacher says the following. आपको अपनी आईज क्लोज करना है और मैं जैसे बोलूं आपको वैसे रिपीट करना है। चलिए स्टार्ट करते हैं, सिंपल है। Market, market, monkey, monkey, packet, packet, dustbin, dustbin, classroom, classroom, Anju, Anju, banana, banana, Farida, Farida. Say your name and clapping for each syllable of the name. How many times did you clap? आप अपना नाम लीजिए और एक सिलेबी के बाद क्लैप कीजिए। अब ये सिलेबी क्या है, जैसे मान लीजिए आपका नाम है अक्षिता, ओके, अक्षिता रखते हैं, तो आ एक सिलेबी हो गया ना, तो हम लिखेंगे आ, क्लैप करिए, क्लैप, फिर अ, आ शी, तो शी, फिर क्लैप और ता, तो हो गया हमारा अक्षिता। लेट्स अस राइट. अब हमें कुछ राइट करना है, चलिए देखते हैं। Read the following sentence, put a right for correct sentence and wrong for incorrect sentence. Okay, हमें राइट रॉन्ग करना है, जो हमारे सेंटेंस करेक्ट है उन पे राइट करना है, जो रॉन्ग है उन पे रॉन्ग का निशान लगाना है। चलिए पढ़ते हैं। पहला sentence, Anju and Farida went to their school. क्या अंजू और फरीदा स्कूल गए थे? नहीं भाई, वो तो मार्केट गए थे। Anju bought a bag and Farida bought a water bottle, right. Anju ने बैग लिया था और फरीदा ने वाटर बॉटल ली थी। There was a bird on the branch on the tree. Tree पर एक बर्ड बैठा था? नहीं, ट्री पर एक मंकी बैठा था।
The monkey had a banana, monkey के पास बनाना था, यस बनाना था। The monkey threw the banana peel in the dustbin, monkey ने जो बनाना पील था वो डस्टबिन में फेंका था, यस। तो ये है हमारे इनकरेक्ट और करेक्ट आंसर। चलिए नेक्स्ट है कंप्लीट द फॉलोइंग सेंटेंस। पहला है Farida and Anju sat on under the tree to rest. Farida and Anju sat on a bench, कहाँ पे बैठी थी वो? बेंच पे, under the tree to rest. Third, there was a monkey sitting on the branch. Monkey कहाँ बैठा था? ब्रांच पर, ट्री की ब्रांच पर। Third, the two girls had a, जो टू गर्ल्स हैं had a and a bottle of juice, तो किसकी बोतल थी? The two girls had a packet of groundnuts, किसका पैकेट लिया था उन्होंने? ग्राउंडनट्स का। द मंकी थ्रू, मंकी ने क्या थ्रू किया था? बनाना पील, तो हम लिखेंगे यहाँ banana peel into the dustbin. Write some of the things do you keep our home and classroom. चलिए आपको क्वेश्चन, हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है राइट सम ऑफ थिंग्स, कुछ लिखना है हमें जो हम घर या क्लासरूम को साफ करने में यूज करते हैं। तो पहले तो हम लिखेंगे ब्रूम, ब्रूम मीन्स होता है झाड़ू, और डस्टबिन, हम कचरा भी डस्टबिन में ही डालते हैं ना, तो हमारा सेकंड डस्टबिन। वाइपर, वाइपर आप जानते हैं ना, पानी फैल जाता है तो वाइपर से पूरा साफ कर देते हैं। And again mopping cloth, mopping cloth. चलिए काफ़ी सारी और भी चीज़ें, अगर आपके माइंड में और भी चीज़ें आ रही हो तो आप लोग लिख सकते हैं। चलिए नेक्स्ट है हमारा प्रोजेक्ट वर्क है यहाँ पर एक, have you ever gone to a nearby shop with your family members? Share your experience in the class. You may also draw a paste or picture of some things you liked in the shop in the book. अगर आप लोग अपने पेरेंट्स के साथ देखिए मार्केट तो जाती है, अब मार्केट में आपको क्या चीज़ पसंद है उस चीज़ के बारे में अपने फ्रेंड्स को बताइए, शेयर कीजिए अपना एक्सपीरियंस, और कुछ चीज़ें उसमें से यहाँ पे आप ड्रॉ कीजिए, कुछ भी जो आपको मार्केट में शॉप पर पसंद आती है।
Look at the picture, हमें ये कुछ पिक्चर्स दी हैं। Read the words below each picture. Okay, ये क्या है? फ्लैग। फ्लैग क्या है हमारा? झंडा, तिरंगा। फ्लावर, ये है फ्लोर, जो ये जमीन होती है इसको बोलते हैं फ्लोर। क्लाउड, क्लाउड मीन्स बादल। क्लैप और clock. Write sentence using the above words, one has been done for you. हमें जो ये कुछ वर्ड्स दिए हैं इनमें से हमें कुछ वर्ड्स इसमें सेंटेंस बनाने हैं। जैसे there is a clock in the classroom, तो इन्होंने क्लॉक को लेके एक सेंटेंस बना के दिया है। हमें कुछ और बोलना है तो हम फ्लैग से एक बनाते हैं, जो हमने ऊपर अभी देखा flag. I coloured a picture of a flag. Flower, floor, floor का बनाए floor. We sat on the floor during story time in the library. चलिए, ये है हमारे वर्ड्स। इसमें टू ही लाइंस थी तो हमने टू ही बनाए। चलिए अब नेक्स्ट, ओके चैप्टर फिनिश है। अब हम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। बाय बाय बच्चों।